ही ओलेट गई तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप पिक्सा टाइप का यूज करके एंस फोडो एडिटिंग कैसे कर सकते हो बहुत ही असाना स्टेप्स में आपको बताने वाले हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा दिखेंगे तो आप असानी देखना चाहते हो तो चैनल को सब्स्ट्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कर लेना तभी आपको आगे की वीडियो की नोटिफिक्सन में मिलेगी और आप वीडियो को देख पाओगे तो चलिए इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो हमें इस्टाग्राम पे जरूर से फॉलो कर लिजे हमारे इंस्टाग्राम आडि की लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिलेगी या फिर आईडियो नेम यहां पर सोड़ी है तो यहां से हमें आप फॉलो कर सकते हो तो चलिए इस कमाल की वीडियो को स्टाट करते हैं मैं आर्या आप देख रहे हैं हो आर्या इडियूट्स तो जैसे कि आप लोग देख पारे होंगे हम पिक्सा टाइप के अंदर इस फोटो को ओपेन कर लिया है पिक्सा टाइप का लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिलेगा डाउनलोड कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है प्ले इस्टोर पे भी मिल जाएगा आप वहे पिक्सा टाइप के अंदर हमने इस फोटो को ओपें कर लिया है सबसे पहले आपको फोटो को ओपें करना है यानि की एफेक्ट्स इस पर नमरा नॉन के बाद तो इसके बीच में प्लस का icon है इसे अपने face पे भिला कर छोड़ देना है ठीक है इतना हो जाने के बाद यहां आपको मिलेगी min hue फस्ट नमर पर इसे आपको पूरा right side के और बढ़ा देना है यानि कि 80 करदेना है ठीक है इतना हो जाने के बाद यहां आपको मिलेगी max hue उसके नीचे तो इसे भी आपको बढ़ा देना है लेकिन इसे आपको पूरा नहीं बढ़ाना है याद रहेगा max hue को पूरा नहीं बढ़ाना है इसे मैं 56 के राउंड रख दिया हूँ आपको भी कुछ ऐसा ही रखना होगा तो इतना हो जाने के बाद यहां से merge कर देना है merge कर देने के बाद अब आपको इसमें एक और काम करना है वो है यहां पे color replace जो की थर्ड नमर पे आपको मिलेगी इसमें भी सेम प्रोसेस है इस प्लस का आइकोन को अपके अपने face पिला करना है अपने background पे छोड़ने आए ठीक जो color हमने रखा था अगर आपको वैसा color रखना है तो आपको जो है replace जो इतना मैं रखना हूँ आपको उतना रखना होगा ठीक है तो मैं यहां से photo को जुम कर लेना हूँ तकि आप अच्छे तरीके से समझ पाए तो यह जो replace ही होगा है इसको मैं यहां पर 16 कर दूंगा या जितना काम होता है खतम अब आपको इसमें saturation apply करना है तो इसके लिए हम colors महीं मिलेगा आपको saturation थार्ड लास्ट नमर पर यहां पर आने के बाद अब आपको यहां से eraser वाले option पे क्लिक करना है और यहां पर लिखा होगा erase तो देख लिए erase को हम select करेंगे और अपनी photo को जुम पर आपको sign का mark मिलेगा right mark मिलेगा इस पर आपको click कर देना है इस पर click करके done कर लेना है तो यहां पर इतना काम होता है खतम अब अपने face को white करना है गोडा करना है तो इसके लिए हम जाएंगे tools पे tools पर click करने के बद यहां आपको मिलेगी adjust adjust पर आपको click कर देना है इस पर तो यह आप कुछ से डिसाइड करना है कि आपको कितना आपको फेस पे ब्राइटनेस चाहिए उसी साफ से आप ब्राइटनेस को बढ़ाना ठीक है और यहां से अब आपको जाना है एडियाजर पे और यहां इंवर्ट का एक option मिलेगा फोर्थ नमर पे इंवर्ट पे क्लिक कर देना है और अमईई फोटो को जूम करना है और इस तरीके से अपने फेस पेस के चला देना है यहानि कि यहाँ जहाँ आप चला तक आपका टाइम वेस्ट ना हो सके तो गैज जैसे कि आप लोग देख पार हैं पूरे फेस और हैंट पर चला दिया है अब उपर आपको एक साइन के राइट मार्क मिलेगा इसके आपको क्लिक कर देना है और लेफ्ट सेट में भी आपको एक राइट मार्क मिलेगा लेकिन इससे पहले यहां से क्लैरिटी को भी हम थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं तैंकि हमारे फेस में अच्छे खासी मतलब क्लैरिटी भी आ सके टिक है और इसके पाद यहां से आपको राइट मार्क कर देना है तो इतना काम होता है खतम और हमारी फॉट्टो गाईस कंप्लीटली यहां पर बहुत ही मस्त लग रही है लेकिन एक चीज की और कमी है यहां से आपको add photo पर click करके एक मतलब lips का प्याइज एड़ करना है ठीक है तो मैं यहां से इस png को add कर लेता हूं इसके link आपको description में मिलेगा आप वहां से download कर सकते हो तो यह रही है png मैं इसको simply zoom कर लेता और इस तरीके से फोटो में set कर लेता हूँ ठीक है यहाँ पर गए set हो चुकी है लेकिन अभी भी background के यह match नहीं कर रही है तो उसके लिए हम adjust पर जाएंगे adjust में जाने के बाद इसकी situation को हम बढ़ा देंगे ठीक है तो यहाँ पर आपको मिलेगी situation फोट नमर पर इसकी amount को हम लगबग इतना बढ़ा देंगे और यहाँ से इसकी hue को अपने background से match करा देंगे यहाँ पर इतना काम होता है खतम और हमारी फोटो completely एडिट हो चुकी है बहुत ही गजब की एडिट हो गई तो आप यह किन नहीं करोगे इतना must edit भी pixart के अंदर हो सकता है तो अपने फोटो को हम आपको दिखा देना है before and after मतलब बहुत ही गजब की हमारी फोटो यहाँ पर हो चुकी है अगर आप भी अपनी फोटो को ऐसा एडिट करना चाहते हो तो जो यह स्टेप मैंने बताया है यह स्टेप फॉलो करना है अब आपको यहां से draw में जाना है डॉम जाके हम सब्सक्राइब करना है किस तरह का मुझे उमीद है यह विडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूद सब्सक तो फिलाल के लिए का जितना ही जल्द रखते हैं किसे नई वीडियो में अगले टॉपिक साथ लव यो और टेकर बाई